आज की वीडियो में हम बात करने वाला है कि मोबाइल में टच पॉइंटर आ गया है तो उसको मैं कैसे हटा सकते हो, यानी कि रिमूव कैसे कर सकते हो। तो गाइस स्क्रीन पे देख लीजिए कि हमारे मोबाइल की स्क्रीन है तो स्क्रीन पे हमारे एक टच पॉइंटर शो हो रहा है, तो उसको हमें मोबाइल में हटाना है। तो हम कई सारे मोबाइल को यूज करते हैं लेकिन इसी तरह हमारा टच पॉइंटर आ जाता है, तो वही आपको कैसे हटाना है तो चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट बताने वाला हूँ। तो गाइस आपको सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग है वही आपको ओपन करना है। तो चले मोबाइल के सेटिंग को ओपन कर देते हैं। तो आपको किसी भी मोबाइल को यूज करते हैं तो उस उसमें आपको सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग है वही आपको ओपन करना है। तो चले मोबाइल के सेटिंग पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है और आपको स्मार्ट पे क्लिक कर देना है। तो चलो मैंने इस तरह क्लिक कर दिया है और क्लिक करने के बाद आपको कई सारे ऑप्शन है वही आपको दिखने को मिल जाएंगे। तो आपको फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है तो उसमें आपको क्लिक करना है। तो गाइस अभी देख लीजिए कि असिस्टिव वॉल पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद उसमें फर्स्ट में जो ऑन है वही आपको ऑफ कर देना है। तो चलिए फर्स्ट वाला ऑप्शन है वही ऑफ कर देते हैं और ऑफ करने के बाद हमारा मोबाइल में जो टच पॉइंटर है वही हमारा रिमूव हो जाएगा। तो गाइस आपको इस तरह वीवो या ओप्पो किसी भी मोबाइल को यूज करते हैं लेकिन उसमें इस तरह जो टच पॉइंटर आ जाता है तो वही आपको आसान तरीके मोबाइल में सेटिंग में जाके जो भी हमने बताया है वही आपको सेटिंग को ऑफ करके प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो Like Share एंड Subscribe जरूर करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।